नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और आपकी पढ़ाई बड़ी मस्त चल रही होगी। साथियों, हम चल रहे हैं क्वेश्चन बैंक सीरीज़ की तरफ और क्वेश्चन बैंक सीरीज़ में विलयन नाम का चैप्टर पढ़ रहे हैं और विलयन नाम के चैप्टर का आज ये दूसरा पार्ट है। हमने इससे पहले जो है जो केमिस्ट्री की जो क्वेश्चन बैंक सॉल्यूशन है उसकी चौदह यूनिट कंप्लीट कर ली है। ये पंद्रहवीं यूनिट चल रही है विलयन, है ना, मतलब चौदह यूनिट कंप्लीट करवा दी है। विलयन और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री अपना बाकी चल रहा है, तो विलयन हो जाएगा लगभग ये तीन पार्ट में विलयन हो जाएगा और इसके बाद इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री हो जाएगा और आपकी जो पूरी क्वेश्चन बैंक है वो फिनिश हो जाएगी। तो चलिए चर्चा करते हैं इससे नेक्स्ट पार्ट में। ये वाला क्वेश्चन जो है जो विलियन पिछले लेक्चर में हमने पढ़ लिया था, डिस्कस कर लिया था, इसको समझ लिया था। आज हम चर्चा कर रहे हैं इससे आगे वाले नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। इसके बारे में चर्चा करते हैं। धनात्मक विचलन व ऋणात्मक विचलन वाले विलयन में अंतर बताइए। तो साथियों, आपने सुना होगा राउल्ट के नियम से विचलन जो शो करते हैं वो कहलाते हैं अनादर्श विलयन। तो जो विलयन के टू टाइप्स हैं, आदर्श और अनादर्श। भाई साहब, फिर अनादर्श में ही दो प्रकार हैं, जो धनात्मक विचलन प्रदर्शित करते हैं कुछ विलयन और कुछ विलयन जो है ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करते हैं। तो अनादर्श विलयन की टू टाइप्स हैं, धनात्मक विचलन प्रदर्शित करने वाले और वाले विलयन और ऋणात्मक विचलन वाले विलयन। अब धनात्मक विचलन वाले विलयन जो हैं ये कौन से हैं, ये इनकी क्या क्या बातें हैं, <coughs> मेरी बात सुनना। धनात्मक विचलन, अब धनात्मक विचलन में क्या होता है, एक सेकंड, धनात्मक विचलन, बस इसमें एक चीज ध्यान रखना आप कि यहां पर ये विलयन का जोड़ा है, एसीटोन प्लस कार्बन डाइसल्फाइड ले रखा है, यहां पर विलयन का जोड़ा ले रखा है क्लोरोफॉर्म प्लस एसीटोन। जब इन दोनों की दोस्ती होगी, जब इन दोनों की दोस्ती होगी तो माना कि ये दोनों इन इन दोनों का अलग अलग होगा, बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा, लेकिन इन दोनों को मिक्सअप कर देंगे तो उस कंडीशन में इनका बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो इनको जो धनात्मक विचलन प्रदर्शित करने वाले विलयन हैं उनको अपन ये भी कह सकते हैं कि ये निम्न क्वथन क्वथन एजोट्रॉप हैं और ये उच्च क्वथन, जैसे इनका जो भी बॉइलिंग टेम्परेचर होगा इन दोनों का अलग अलग, वो क्या होगा, कम होगा, लेकिन इनको मिक्स कर देंगे तो इनका जो टेम्परेचर है, क्वथनांक है, वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। माना कि पहले जो है साठ पे या सत्तर पर इनका बॉइलिंग पॉइंट हो, अप्रोक्स बता रहा हूँ, लेकिन इनको मिक्सअप कर दिया तो साठ सत्तर की बजाय अस्सी पर बॉईल हो रहे हैं, इनका साठ सत्तर हो और मिक्सअप कर दिया तो ये पचास पर बॉईल होने लग गए। तो ये ये फ़र्क होता है।
तो धनात्मक विचलन वाले विलयन और ऋणात्मक विचलन वाले विलयन, इसमें पहला पॉइंट देखिए अपन, इन विलयनों के आंशिक वाष्प दाबों के मान राउल्ट के नियम द्वारा परिकलित मानों से अधिक होंगे। इनके वाष्प दाबों के मान बढ़ जाएंगे भैया, और वाष्प दाब का मान बढ़ गया तो भैया क्वथनांक कम हो जाएगा, ये कॉन्सेप्ट है। निम्न विलयन, इन विलयनों के आंशिक वाष्प दाबों के मान राउल्ट के नियम द्वारा परिकलित मानों से क्या हो गए, इनके कम हो गए। इनके वाष्प दाबों के मान, इन विलयनों के आंशिक वाष्प दाबों के मान राउल्ट नियम के द्वारा परिकलित मानों से क्या हो जाए, कम हो जाते हैं इनके, है ना। और वाष्प दाब अगर कम हो गया, प्रेशर कम हो गया तो है ना, वाष्प दाबों के मान राउल्ट के नियम द्वारा परिकलित मानों से क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। कम हो जाते हैं तो इनका क्वथनांक क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ठीक है, इन विलयनों के आंशिक वाष्प दाबों के मान राउल्ट के नियम द्वारा परिकलित मानों से अधिक होते हैं। नेक्स्ट, डेल एच मिक्सिंग इनके लिए पॉजिटिव होता है, इनके एंथैल्पी परिवर्तन नेगेटिव होता है इनके लिए। डेल we जो है इनका पॉजिटिव होता है, इनका डेल we आयतन परिवर्तन क्या होता है, नेगेटिव होता है, मतलब कम हो जाता है आयतन इनको मिक्सअप करने से भाई साहब, ये हो जाता है। ये निम्न इस क्वाथी एजोट्रॉप बनाते हैं, निम्न क्वथनांक की निम्न क्वाथी एजोट्रॉप बनाते हैं, ये उच्च क्वाथी एजोट्रॉप बनाते हैं। इनका क्वथनांक बढ़ जाता है भैया, इनका क्वथनांक क्या हो जाता है, कम हो जाता है। मेरी बात समझ रहे हो? ठीक है, वाष्प दाबों के मान बढ़ गए तो इनका क्वथनांक क्या हो गया, कम हो गया। विलेय विलायक अन्योन्य क्रिया का मान, है ना, विलेय विलायक अन्योन्य क्रिया का मान विलेय विलेय और विलायक विलायक से कम होता है, विलायक विलायक से कम होता है। इनका जो विलायक विलायक जो है और विलेय विलेय अन्योन्य क्रिया से क्या होता है, इनका विलेय विलायक अन्योन्य क्रिया का मान कम होता है, मतलब विलेय और विलायक के मॉलिक्यूल के बीच में अट्रैक्शन इनमें क्या होता है, कम होता है। ठीक है, इनमें विलेय विलायक, विलेय विलायक अन्योन्य क्रिया का मान, विलेय विलेय मतलब आपके जो क्या कहते हैं जो सॉल्यूशन होता है उसमें माना कि एक तो है ए ए विलेय विलेय हो गया, अप्रोक्स समझा रहा हूँ, बी बी ये क्या हो गया, इसको कह दिया अपनों ने विलायक, ये तो विलायक हो गया, ये विलायक हो गया, और इसको क्या कह दिया अपनों ने विलेय। ध्यान से समझना। और यदि ये ए और ये बी, तो ये क्या हो जाएगा, विलेय विलायक। ध्यान से सुनना, विलेय विलायक, ठीक है, समझना। तो विलेय विलायक, विलेय विलायक अन्योन्य क्रिया का मान विलेय विलेय और विलायक विलायक से क्या होता है, अधिक होता है, मतलब इनके बीच में अट्रैक्शन क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। और भैया विलेय विलायक के बीच में अट्रैक्शन बढ़ गया तो क्वथनांक क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, वो तो अंदर ही निकल ही नहीं चाह रहे बाहर मालिकुल, तो उस उस कंडीशन में ये क्या है, उच्च क्वाथी एजोट्रॉप बनाते हैं। मेरी बात समझ गए होंगे आप। नेक्स्ट पॉइंट है उदाहरण, एसीटोन प्लस कार्बन डाइसल्फाइड और इधर है क्लोरोफॉर्म प्लस एसीटोन का एग्जाम्पल है। ये स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ते हैं भैया।
चले, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके सामने हाजिर है। देखो विलयनों के सांद्रण को व्यक्त करने की विधियां जो आपके जो सिलेबस में है विलयन नाम के चैप्टर में, मेरे हिसाब से एक आध क्वेश्चन तो यहाँ से बन ही जाएगा। मोलरता, मोललता, नॉर्मलता, फार्मलता, इनकी डेफिनेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आराम से बनेगा। आपके पास क्वेश्चन है भैया फार्मलता क्या होती है, फॉर्मेलिटी क्या होती है, फॉर्मेलिटी। तो किसी विलयन के एक लीटर आयतन में विलेय के ग्राम सूत्र द्रव्यमानों की संख्या, किसी विलयन के एक लीटर आयतन में विलेय के ग्राम सूत्र द्रव्यमानों की संख्या को क्या कहते हैं अपन, फार्मलता कहते हैं। और इसे किससे रिप्रेजेंट करेंगे, एफ से। किसी विलयन के एक लीटर आयतन में विलेय के ग्राम सूत्र द्रव्यमानों की संख्या, जो विलेय है उसका सूत्र क्या है, ग्राम सूत्र द्रव्यमान, उनकी संख्या को क्या कहते हैं, विलयन की फार्मलता कहते हैं। और जो है ये जो ग्राम सूत्र द्रव्यमान निकालना तो विलेय का द्रव्यमान बटे विलेय का ग्राम सूत्र द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान बटे विलेय का ग्राम सूत्र द्रव्यमान, ये डब्ल्यू बटे एफ एम एक हज़ार वी, ये एक हज़ार तो इस शर्त पर लिख रहे हैं कि वी यहाँ पर एम एल में लिखोगे तो, और वी अगर आप लीटर में लिखोगे तो ये एक हज़ार लिखने की जरूरत नहीं है। एफ बराबर विलेय के ग्राम सूत्र द्रव्यमानों की संख्या बटे विलयन का लीटर में आयतन, जहाँ वी विलयन की का एम एल में आयतन तथा एफ एम विलेय का ग्राम सूत्र द्रव्यमान है। विद्युत अपघट्य पदार्थों एवं मूलकों के लिए याद रखना, विद्युत अपघट्य पदार्थों एवं मूलकों के लिए आणविक द्रव्यमान, अपन जो मोलरता में और मोललता में क्या यूज़ कर रहे थे, आणविक द्रव्यमान यूज़ कर रहे थे, उसके स्थान पर यहाँ पर क्या यूज़ कर रहे हैं, सूत्र भारों का उपयोग किया जाता है। जो भी यौगिक है उसके सूत्र भारों का उपयोग किया जाता है। चलिए आगे बढ़े, फॉर्मेलिटी हो गई। अब फॉर्मेलिटी के बाद में नॉर्मेलिटी, नॉर्मेलिटीज क्या है, तो यहाँ पर किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय के तुल्यांक या ग्राम तुल्यांकों की संख्या, किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय के तुल्यांक या ग्राम तुल्यांकों की संख्या को विलयन की क्या कहते हैं भैया, नॉर्मलता कहते हैं। मेरी बात समझना आराम से। और इसे किससे रिप्रेजेंट करते हैं भैया, एन से। नॉर्मलता को किससे रिप्रेजेंट करेंगे, एन से, कैपिटल एन से रिप्रेजेंट करेंगे, स्मॉल एन मत लिख देना। तो नॉर्मेलिटी बराबर विलेय की तुल्यांक संख्या बटे विलयन का लीटर में आयतन। अब तुल्यांक संख्या को कैसे निकालेंगे, ग्राम में मात्रा बटे तुल्यांक की भार। ध्यान रखना किसी भी यौगिक का तुल्यांक की भार निकालते हैं तो उसकी जो संयोजकता है उससे भाग देते हैं। अलग अलग यौगिक के लिए अगर संयोजकता एक है तो उस कंडीशन में उसका आणविक द्रव्यमान भी सेम होगा और ये वाला जो तुल्यांकी भार भी सेम होगा, अगर संयोजकता एक है तो। अगर संयोजकता बढ़ रही है उस यौगिक की, संयोजकता अगर बढ़ रही है तो दो संयोजकता है तो उस यौगिक का जो आणविक द्रव्यमान है उसको दो संयोजकता से भाग दो, दे दो, आपका तुल्यांकी भार आ जाएगा। तीन संयोजकता है उस यौगिक की तो उस यौगिक का जो आणविक द्रव्यमान है उसको तीन से भाग दे दो, आपका तुल्यांकी भार आ जाएगा। मेरी बात सुनना, तो ये नॉर्मेलिटी जो है विलेय का तुल्यांक संख्या बटे विलयन का लीटर में आयतन, तुल्यांक संख्या बराबर क्या होगा, ग्राम में मात्रा बटे तुल्यांकी भार। एन बराबर डब्ल्यू ये, ये चीज़ जो समझता है, समझ में आएगा ना, वी अपन एम एल में लिखेंगे तो एक हज़ार लेकर डब्ल्यू बटे ई गुणित एक हज़ार बटे वी, जहाँ वी विलयन का एम एल में आयतन तथा ई क्या है तुल्यांकी भार। यहाँ पर विलयन का एम एल में आयतन, अगर लीटर में होता तो ये एक हज़ार लिखने की जरूरत नहीं होती अपने को। मेरी बात समझ में आई? तो ये हो गया भाई साहब नॉर्मेलिटी के बारे में। नॉर्मेलिटीज क्या है, स्क्रीनशॉट लीजिए, याद कर लोगे आप। वैसे सिंपल क्वेश्चन है बेटा, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है। अब प्रतिशतता में तो सौ भागों में बताते हैं अपन, शक्ति को एक हज़ार भाग में विलेय की मात्रा कितनी है, जब शक्ति की बात करते तो यहाँ पर पीपीएम की बात कर रहे हैं, मतलब दस लाख भाग में विलेय की मात्रा कितनी है ये बात करेंगे। पार्ट पर मिलियन, विलेय का, विलेय में जो है जो विलयन दे रखा है, है ना, विलयन जो दे रखा है कितना दे रखा है विलयन में ten to power six M L, मतलब दस lakh M L, ten to power six M L, विलयन के ten to power six M L में उपस्थित विलेय के ग्रामों में भार को, विलयन के ten to power six M L मतलब दस लाख एम एल में उपस्थित विलेय की ग्रामों में भार को विलयन की पीपीएम में सांद्रता कहते हैं, पार्ट पर मिलियन कहते हैं। और पार्ट पर, पर मिलियन पीपीएम में सांद्रता निकालने के लिए फार्मूला जो है विलेय का भार लिख लो बटे विलयन का आयतन कितना लिया आपने, इंटू उसको मल्टीपल कर लो टेन टू पावर सिक्स से। इसी की जगह आप प्रतिशतता निकालनी हो तो टेन टू पावर सिक्स की जगह क्या निकलेंगे, हंड्रेड लिखेंगे प्रतिशतता में। <coughs> प्रतिशतता की बात करते हैं उस टाइम पर, है ना, प्रतिशतता की बात करते हैं। यहाँ पर अपन पीपीएम में सांद्रता निकाल रहे हैं तो विलयन के दस की घात छः एम एल मतलब दस लाख एम एल में उपस्थित विलेय के ग्रामों में भार को विलयन की पीपीएम में सांद्रता कहते हैं। बेटा जी क्लियर है यहाँ तक? आगे बढ़े। चलिए क्वेश्चन है आपका अगला, गहरे समुद्र में गोताखोरी के लिए लोग हीलियम का उपयोग क्यों करते हैं? ये वाला क्वेश्चन है आपका जिसका आंसर है ये टॉपिक दे दिया मैंने डायरेक्टली। गहरे समुद्र में गोताखोर जो है सिलेंडर जो भरी रहता है उनके पास, उसमें हीलियम क्यों यूज़ करते हैं? तो गहरे समुद्र में गोताखोरी करते समय श्वसन के लिए संपीड़ित वायु का उपयोग किया जाता है, कंप्रेस्ड वायु का उपयोग किया जाता है। कंप्रेस्ड मतलब कम वॉल्यूम में ज़्यादा अपने पास एयर मिल जाए, ऐसा नहीं कि संपीड़ित नहीं करेंगे तो थोड़ी सी तो थोड़ी देर में ख़त्म हो जाएगी। तो किसका यूज़ करते हैं? संपीड़ित वायु का उपयोग करते हैं। संपीड़ित वायु में क्या क्या चीज़ होती है? ऑक्सीजन के अतिरिक्त नाइट्रोजन भी होती है। अब ऑक्सीजन के अलावा सिर्फ नाइट्रोजन है तो दिक्कत आ जाएगी। ऑक्सीजन के अतिरिक्त नाइट्रोजन भी होती है जो सामान्य दाब पर रक्त में ज़्यादा विलयशील नहीं होती है, किंतु उच्च दाब पर नाइट्रोजन की रक्त में विलयशीलता बढ़ जाती है। अगर ज़्यादा भर दिया सिलेंडर पूरा संपीड़ित किया तो, एवं नाइट्रोजन रक्त में क्या हो जाती है, घुल जाती है। तो रक्त में है ना, ज़्यादा गहराई में नहीं जाना हो, जल्दी जल्दी आना हो निकल के तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ज़्यादा टाइम तक गोताखोर को अंदर रहना तो उस कंडीशन में क्या करना पड़ेगा, ऑक्सीजन नाइट्रोजन के साथ में अपने को हीलियम भी मिलानी पड़ जाएगी।
किंतु उच्च दाब पर नाइट्रोजन की रक्त में विलेयता बढ़ जाती है एवं नाइट्रोजन रक्त में घुल जाती है। रक्त में नाइट्रोजन की उच्च सांद्रता के हानिकारक प्रभाव से बैंड्स को रोकने के लिए, कौन सा रोग होता है भैया? बैंड्स। बैंड्स को रोकने के लिए गोताखोरों द्वारा प्रयुक्त टैंक, जो टैंक ले जाते हैं गोताखोर, एयर टैंक, प्रयुक्त टैंक को हीलियम द्वारा तनु किए गए वायु से भरते हैं। तो मिक्सचर कौन सा होता है? हीलियम, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, ये मिक्सचर यूज़ किया जाता है। मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए आगे बढ़े, बहुत बढ़िया। ये बड़ा मस्त क्वेश्चन है भैया, ध्यान से सुनना बेटा, इसको मैं आराम से समझाऊंगा। अभी अपनों ने धनात्मक और ऋणात्मक विचलन पढ़ा था, ठीक है। अभी अपनों ने धनात्मक और ऋणात्मक विचलन के बारे में चर्चा की थी। उसमें एक तो होता है धनात्मक अनादर्शी विलयन के टाइप में, एक तो धनात्मक विचलन और एक क्या बात करी थी, ऋणात्मक विचलन की बात करी थी अपनों ने। धनात्मक विचलन जो है, जो निम्न क्वथनांक एजोट्राप है, वो क्या शो कर, क्या बात करी थी अपनों ने? निम्न क्वथन धनात्मक विचलन प्रदर्शित करने वाले अनादर्शी विलयन, धनात्मक विचलन प्रदर्शित करने वाले अनादर्शी विलयन की बात करी थी। और जब अपनों ने बात करी थी कि उच्च क्वथन एजोट्राप विलयन, तो वो ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करने वाले विलयन थे, ऋणात्मक विचलन। <coughs> अब ये यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, मेरी बात सुनिएगा। अनादर्शी विलयन के टाइप्स में, अनादर्शी विलयन के टाइप्स में धनात्मक विचलन और ऋणात्मक विचलन की बात करी थी। यहाँ पर ये विलयन, विलयन है, अलग-अलग विलयन। एक तो क्या लिया अपनों ने एसीटोन और एक लिया अपनों ने कार्बन डाइसल्फाइड। ध्यान से, ये ले रखा अपनों ने एसीटोन और यहाँ पर ले रखा अपनों ने कार्बन डाइसल्फाइड सी एस टू। अकेला अगर एसीटोन है तो उसका जो, अ, क्वथनांक है, बॉइलिंग पॉइंट है, वो 56 डिग्री सेल्सियस है। अकेला अगर आपने कार्बन डाइसल्फाइड लिया तो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो 46 डिग्री सेल्सियस है। 46 डिग्री सेल्सियस पर वो बॉयल होएगा, ठीक है। अब इन दोनों को अपनों ने मिक्स कर दिया, मिक्स कर दिया तो भैया करामात हो गई। करामात ये हो गई कि देखो यहाँ पर जो है इनका जो टेम्परेचर है वो कितना हो गया, यहाँ पर देखो कितना विलयन का क्वथनांक 33 डिग्री सेल्सियस, कितना हो गया ये 33 डिग्री सेल्सियस हो गया, कम हो गया वैसा। दोनों को मिक्स करने पर घाटा हो गया, क्वथनांक क्या हो गया, कम हो गया। अब पहले की अपेक्षा कम टेम्परेचर पर ही क्या हो जाएगा, ये बॉईल हो जाएगा।
मेरी बात समझे आप? ये होता है। और जब अपन उच्च क्वथन एजोट्रॉप लेते हैं तो उसमें क्या होगा, जितना टेम्परेचर उससे ऊपर की तरफ जो है बॉयल होगा, फिर ज़्यादा क्वथनांक पर बॉयल होगा उच्च क्वथन एजोट्रॉप, वो ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करने वाले विलयन है। ये, ये जो है धनात्मक विचलन वाले। अब देखना मेरी बात सुनना, आदर्श विलयन में एक और विशेषता पाई जाती है कि यह किसी एक निश्चित संगठन पर ये विलयन स्थिर क्वाथी मिश्रण बनते हैं। एक निश्चित संगठन पर क्या बनाते हैं, स्थिर क्वाथी, मतलब इनकी दोस्ती इतनी अच्छी हो जाती है कि इनको अलग-अलग सेपरेट करना कठिन हो जाता है, तो ऐसा विलयन एजोट्रॉप विलयन कहलाता है। बल्कि होना कई विलयन तो ऐसे होते हैं, उनमें क्या होता है कि दोनों का क्वथनांक अलग-अलग है भैया, एक का छियालीस है एक का छप्पन है, तो क्या होगा, पहले अपन किसी चीज़ को गर्म करेंगे तो छियालीस वाला निकल जाएगा, फिर बाद में छप्पन वाला बचा, छप्पन वाला अलग हो जाएगा। ये होता है, विलयनों को सेपरेट करने के लिए आसवन विधि का उपयोग किया जाता है। लेकिन अगर इन दोनों को इस इन दोनों को मिला दिया जाए, ऐसे विलयन है ना, एक निश्चित रेशो में मिला दिया जाए, अब निश्चित रेशो में मिला दिया जाए तो ये क्या बनाते हैं, एजोट्रॉप। इनकी दोस्ती हो गई, पकड़ लिया एक दूसरे को और पकड़ लिया, बोले कि हम तो नहीं जाएंगे, हम तो अलग-अलग नहीं होंगे, तो इनको दोनों को ही भगा देते हैं। दोनों को भगाने के लिए क्या किया, तैंतीस डिग्री सेल्सियस पर दोनों ही बाहर हो गए, ये हो गया, दोनों का क्वथनांक ही अलग हो गया, ये तो जिएंगे मरेंगे साथ में। तो निश्चित संगठन वाला ऐसा द्रव, इन दोनों का निश्चित संगठन वाला ऐसा द्रव है ना, अलग अलग टेम्परेचर पर बॉयल हो रहे थे, लेकिन इनको इस एक संगठन में मिला दिया तो एक अलग टेम्परेचर पर बॉयल होंगे। तो निश्चित संगठन वाला ऐसा द्रव मिश्रण जो एक निश्चित ताप पर उबलता है और बिना संगठन बदले उसी ताप पर आश्रित होता है, एजोट्रॉप मिक्सचर कहलाता है। स्थिर क्वाथी, हिंदी में कहते हैं स्थिर क्वाथी, मतलब स्थिर क्वाथी मिश्रण कहलाता है। ऐसे मिश्रण में से उसके घटकों को प्रभाजी आसवन द्वारा इनको एक बार मिल जो गए तो इनको पृथक करना कठिन हो जाता है भाई साहब। उदाहरण, जब एथेनॉल, एथिल अल्कोहल 95.5% और 4.5% उसके अंदर जल मिला दिया, उपस्थित रहते हैं, जब वे स्थिर क्वाथी मिश्रण बनाते हैं, इस मिश्रण का क्वथनांक इसके दोनों अवयवों जल व अल्कोहल के क्वथनांक से कम हो जाता है। ये हो गया भैया। अनादर्श विलयनों के समान एजोट्रॉप भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो निम्न क्वथन एजोट्रॉप और एक उच्च क्वथन एजोट्रॉप। तो पहले बात कर लेते हैं कि एसीटोन प्लस कार्बन डाइसल्फाइड के निम्न क्वथन एजोट्रॉप के लिए ताप संगठन वक्र दे रखा है। ये, ये, ये जो ताप संगठन वक्र खींच रखा है, ये एसीटोन में सी एस टू का प्रतिशत मात्रा जैसे जैसे यहाँ एसीटोन है, जैसे जैसे इसमें जो है प्रतिशत संगठन बढ़ाते जा रहे हैं, कितने परसेंट ले रहे हैं, सी एस टू जो है, एसीटोन कितना है, चौंतीस परसेंट है, है ना, एसीटोन चौंतीस परसेंट है और इसमें जो है सी एस टू क्या होते हैं, बढ़ाते जा रहे हैं। सी एस टू कितना है, छाछठ परसेंट ले लिया आपने, सिक्सटी सिक्स परसेंट और थर्टी फोर परसेंट ये इसका मिक्सचर ले लिया है ना। ये मिक्सचर मतलब ये समझ लो कि चौंतीस एम एल वो ले लिया, छाछठ एम एल ये ले लिया, हंड्रेड परसेंट हो गया। ये कंडीशन है।
तो ये है, इसका वक्र ऐसे होता है ना, ऐसा नहीं कि इसको मत समझना कि ये ये जो एसीटोन छियासठ परसेंट है, एसीटोन कितना है, चौंतीस परसेंट है, है ना, मिलाते जा रहा है इसमें तो इसका परसेंटेज घटता जा रहा है। निम्न क्वथन एजोट्रॉप, ये विलयन acetone plus C S two जो राउल्ट नियम से बहुत अधिक मात्रा में क्या शो करेगा, धनात्मक विचलन, धनात्मक विचलन, क्योंकि उनका वाष्पदाब क्या हो जाता है, वाष्पदाब उच्च हो जाता है। तो राउल्ट के नियम द्वारा जो परिकलित वाष्पदाब है उससे ज़्यादा वाष्पदाब है, तो ये धनात्मक विचलन शो कर रहे हैं। एक निश्चित संगठन विलयन का वाष्पदाब अधिकतम हो जाता है और विलयन का ताप न्यूनतम हो जाता है। इस बिंदु पर विलयन क्या होते हैं, उबलने लगते हैं। समझना क्या है कि एक निश्चित संगठन, ये निश्चित संगठन हो गया इतने इस इस रेशो में, एक निश्चित संगठन विलयन का वाष्पदाब अधिकतम हो जाता है और विलयन का ताप न्यूनतम हो जाता है। इस बिंदु पर विलयन उबलने लगता है और बिना संगठन बदले विलयन आश्रित किया जा सकता है, डिस्टिल्ड किया जा सकता है। यही इस एजोट्रॉप का क्वथनांक बिंदु है, ये क्वथनांक बिंदु हो गया, जिसका मान अवयवों के क्वथनांक बिंदुओं से कम होता है। उदाहरण एसीटोन चौंतीस परसेंट और सी एस टू छियासठ परसेंट से बने विलयन का क्वथनांक लगभग तैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है, तैंतीस डिग्री सेल्सियस। लेकिन इनका अलग अलग क्वथनांक कितना होता है, एसीटोन का छप्पन होता है और सी एस टू का कितना होता है, छियालीस होता है। ये है, मेरी बात आपको समझ में आएगी। साथियों अगर आपको क्लियर क्वालिटी ना दिखे तो अपने मोबाइल में एक ऑप्शन होता है, उसमें क्वालिटी बढ़ा दीजिएगा, हायर क्वालिटी कर दीजिएगा, ताकि आपको जो है ऐसी चीज़ें आपको क्लियर दिखे बोर्ड वाली, है ना। ऐसा नहीं कि आपको ब्लर दिखे, मज़ा नहीं आएगा पढ़ने का। तो ये कर लेना। ये तो निम्न, ये तो हो गया अपना कौन सा निम्न क्वथन एजोट्रॉप। अब बात करें उच्च क्वथन एजोट्रॉप। उच्च क्वथन एजोट्रॉप मतलब क्वथनांक क्या हो जाएगा भाई साहब, बढ़ जाएगा। <coughs> उच्च क्वथन एजोट्रॉप। तो ये विलयन राउल्ट नियम से ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करते हैं, बढ़िया बात है। ये विलयन राउल्ट के नियम से कौन क्या शो रखें, ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करते हैं। इनका वाष्पदाब अपेक्षा से कम होता है, वाष्पदाब कम हो गया है ना, वाष्पदाब कम हो गया और वाष्पदाब कम हो गया, वाष्पदाब तो और क्वथनांक एक दूसरे से अपोजिट है, तो इसका क्या हो जाएगा, क्वथनांक क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। वाष्पदाब कम है तो ज़्यादा टेम्परेचर और ज़्यादा टेम्परेचर देना पड़ेगा तब जाके बॉयल होगा, तो वाष्पदाब अपेक्षा से कम होता है। समझना, जो विलयन राउल्ट नियम से ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करते हैं उनका वाष्पदाब अपेक्षा से कम होता है और किसी निश्चित संगठन पर विलयन का वाष्पदाब न्यूनतम हो जाता है, किंतु ताप उच्चतम होता है। टेम्परेचर क्या हो जाता है, ताप उच्चतम होता है, ज़्यादा टेम्परेचर और बॉयल होंगे ये, ताप उच्चतम होता है। इस ताप पर पूरा द्रव बिना संगठन बदले उबलने लगता है। इस मिश्रण को एजोट्रॉप का क्वथनांक अपने जो ज़्यादा हो जाता है ना, क्वथनांक क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। क्वथनांक किसी भी घटक की क्वथनांक की अपेक्षा उच्च होता है।
जैसा कि एसीटोन और क्लोरोफॉर्म के मिश्रण के ताप संघटन वक्र से प्रकट होता है। अब हो क्या रहा है, अभी अपनों ने जो निम्न क्वथन एजोट्रॉप देखा, वहां पर तो जो घटक है उन घटकों का क्वथनांक क्या है, ज़्यादा है, उन घटकों का क्वथनांक क्या है, ज़्यादा है, और उनको मिक्स कर दिया तो उनका क्वथनांक क्या हो गया, कम हो गया। अब यहाँ पर उल्टा है, जो घटक है उनका क्वथनांक क्या है, कम है, एक का इकसठ डिग्री सेल्सियस है क्लोरोफॉर्म का और एक का एसीटोन का छप्पन डिग्री सेल्सियस है, लेकिन इन दोनों को भाई साहब अपनों ने मिक्स कर दिया, इन दोनों को मिक्स कर दिया तो लगभग जो है कितना है यहाँ पे 63 डिग्री सेल्सियस है, तो टेम्परेचर बढ़ गया भाई साहब, है ना। तो ये कौन सा है, ये कौन सा बना, ये ये उच्च क्वथन मिश्रण बना, उच्च क्वथन, उच्च क्वथन मिश्रण, उच्च क्वथनांक पर बॉयल हो रहे, अलग अलग थे 56 पर, ये 61 डिग्री सेल्सियस पर बॉयल हो रहा था, इनको मिक्स कर दिया अपनों ने, इनको मिक्स कर दिया एक फिक्स्ड रेशो में, तो क्या कर, क्या हाल हो गया इनका, क्वथनांक क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो एसीटोन व क्लोरोफॉर्म मिश्रण में ताप संघटन वक्र ये दिया हुआ है, एसीटोन व क्लोरोफॉर्म में उच्च क्वथन मिश्रण के लिए ताप संघटन वक्र दे रखे हैं। ये मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। उच्च क्वथन एजोट्रॉप, देखिए जो विलयन राउल्ट नियम से ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करते हैं, ये विलयन क्या है, राउल्ट के नियम से ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करते हैं, इनका वाष्पदाब क्या होगा, अपेक्षा से कम हो जाता है, इनका वाष्पदाब अपेक्षा से कम हो जाता है। और किसी निश्चित संगठन पर विलयन के, एक निश्चित संगठन पर विलयन के क्वथनांक, है ना, एक विलयन का वाष्पदाब तो क्या हो जाएगा, न्यूनतम हो जाएगा, और क्वथनांक क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाता है, किंतु क्वथनांक उच्चतम होता है। इस ताप पर, इस टेम्परेचर पर ये दोनों जो कंटेंट दे रखे, अवयव दे रखे, ये क्या करेंगे, इस ताप पर पूरा द्रव बिना संगठन बदले उबलने लगता है। इस मिश्रण या एजोट्रॉप का क्वथनांक अपने किसी भी घटक के क्वथनांक की अपेक्षा उच्च होता है, है ना, किसी भी घटक के क्वथनांक की अपेक्षा उच्च होता है। समझ में आया ना। इस मिश्रण का क्वथनांक, जो मिश्रण है या जो एजोट्रॉप बना है उसका क्वथनांक अपने किसी भी घटक के क्वथनांक की अपेक्षा उच्च होता है। तो स्क्रीनशॉट लीजिए बेटा, आगे बढ़ते हैं। चलिए, अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, मस्त मस्त। अब वाष्पदाब अवनमन, वाष्पदाब अवनमन मतलब वाष्पदाब में कमी हो जाना। और कमी कैसे होगी? आपके पास में माना कि भाई साहब, आपके पास में माना कि कोई विलायक है, मेरी बात सुनना, कोई विलायक ले रखा आपने, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। अब उस विलायक में आपने कोई विलेय पदार्थ मिला दिया, तो पहले जो वाष्प बन रही थी उस वाष्प में क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। एक तो शुद्ध विलायक का वाष्पदाब क्या होगा, अधिक होगा, और वाष्पदाब अधिक होगा तो क्वथनांक क्या होगा, कम होगा। माना कि एक ये ले रखा आपने जल, जल क्या है, विलायक है, और यहाँ पर जल प्लस नमक ले रखा, समझाने के लिए बता रहा हूँ, ध्यान से समझ लेना, जल प्लस नमक ले लिया। इसका क्वथनांक जो है 101 डिग्री सेल्सियस है और इसका क्वथनांक क्या होगा, 100 डिग्री सेल्सियस। शुद्ध जल का क्वथनांक कितना होगा, 100 डिग्री सेल्सियस होगा। मेरी बात सुनना, इसका क्वथनांक 101 डिग्री बढ़ गया, क्यों? क्योंकि इसमें नमक डाल दिया। इसका क्वथनांक क्या है, 100 डिग्री, इसमें कुछ नहीं डाल रखा, विलेय पदार्थ कुछ नहीं डाल रखा। अवाष्पशील विलेय पदार्थ यदि डालोगे तो वाष्प दाब में क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। किसी विलायक में कोई अवाष्पशील विलेय पदार्थ मिलाने पर उसके क्वथनांक में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। उसका है ना क्वथनांक क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, और वाष्प दाब में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। कोई भी विलेय पदार्थ मिलाओगे, जैसे कि यहाँ पे इसका क्वथनांक अगर प्योर जल है आपके पास तो 100 डिग्री, जल के साथ नमक मिला दिया तो क्वथनांक क्या हो गया, बढ़ गया। लेकिन शर्त ये अवाष्पशील विलेय पदार्थ होना चाहिए, ऐसा नहीं कि वाष्पशील होगा तो और कम भी हो जाता है। अलग अलग प्रकार के जो अपन ने देखे अभी अनादर्श विलयन में, निम्न क्वथन एजोट्रॉप और उच्च क्वथन एजोट्रॉप, तो वो कंडीशन अलग है। लेकिन यहाँ पर अपन अवाष्पशील विलेय पदार्थ मिला रहे हैं तो उस कंडीशन में तो 100% है कि वाष्पदाब में कमी होगी और क्वथनांक क्या होगा, बढ़ जाएगा। यदि एक शुद्ध विलायक का वाष्पदाब ज्ञात करें, एक विलायक ले रखा है यहाँ पे जल, विलायक, यदि एक शुद्ध विलायक का वाष्पदाब ज्ञात करें और उसी विलायक में किसी अवाष्पशील यौगिक, अवाष्पशील यौगिक, ध्यान से सुनना, यौगिक कोई भी ठोस को विलय करके उस विलयन का वाष्पदाब ज्ञात करें तो पाया जाता है कि एक विलयन का वाष्पदाब शुद्ध विलायक के वाष्पदाब से सदैव कम होगा। भैया इसका वाष्पदाब क्या होगा, विलयन का वाष्पदाब क्या होगा, कम होगा। वाष्पदाब क्या होगा, कम होगा, और विलायक का वाष्पदाब क्या होगा, अधिक होगा। इसका वाष्पदाब क्या होगा, अधिक होगा। ठीक है, मतलब यहाँ पर वाष्प बढ़िया बनेगी तो वाष्प द्वारा लगाया गया दाब द्रव की सतह पर अधिक होगा। यहाँ पर आड़े आड़े आ रहे हैं, कौन आ रहे हैं, विलेय के पार्टिकल आ रहे हैं आड़े। मेरी बात समझ रहे हो, समझ रहे हो। अतः किसी अवाष्पशील विलेय पदार्थ के कारण विलयन के वाष्पदाब में जो कमी अथवा अवनमन होता है उसे वाष्पदाब का अवनमन कहते हैं। अच्छा खासा पानी भरा हुआ था, उसका वाष्पदाब बढ़िया था। अब वाष्पदाब में हमें तो सूझी कि इसमें वाष्पदाब में कमी कर ले, तो कमी क्या क्यों क्या करे, उस पानी के अंदर हमने नमक डाल दिया तो वाष्पदाब में कमी पैदा होगी। अवाष्पशील विलेय पदार्थ मिला दिया तो वाष्पदाब में क्या हो गई, कमी हो गई। अब साथियों कमी हो गई तो क्या हो जाएगा, क्वथनांक क्या हो जाएगा, उसको अब बॉईल करना गरज पड़ गई कि इसको तो बॉईल करे, तो बॉईल करेंगे तो टेम्परेचर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। चूँकि विलेय पदार्थ अवाष्पशील है इसलिए विलयन के ऊपर जो वाष्प होती है वह केवल जो वाष्प जो बनती है वो केवल किसकी बनती है, विलायक के पार्टिकल की।
विलयन में शुद्ध विलायक की तुलना में विलायक के अणुओं की संख्या कम होती है। विलयन अगर ले रहे हैं, ये विलयन है जल प्लस नमक, तो विलयन में क्या लिखा हुआ है, विलयन में शुद्ध विलायक की तुलना में विलायक के अणुओं की संख्या कम हो जाती है, अतः वाष्पीकृत अणुओं की संख्या भी कम हो जाती है, क्योंकि वाष्प तो किसकी बन रही थी, विलायक के पार्टिकल की, अतः इससे वाष्प दाब में कमी हो जाती है। मेरी बात को आप भली भांति समझ चुके होंगे। ओके, आगे बढ़े। अब देखते हैं राउल्ट का नियम, देखना ध्यान से, याद रख लेना राउल्ट का नियम क्या कह रहा है। जब किसी विलायक में कोई अवाष्पशील पदार्थ घोला जाता है तो विलेय के अणु विलायक के अणुओं के वाष्पित होने में क्या होते हैं, करते अवरोध उत्पन्न करते हैं। अभी समझा दिया था मैंने कि आपके पास में विलायक हैं और उस विलायक में कोई अवाष्पशील विलेय पदार्थ मिला दिया जाए तो क्या होगा, वाष्प दाब में कमी हो जाएगी, यही बताया मैंने। और वाष्प दाब में कमी हो जाती है मतलब वाष्प दाब गिर जाता है, तो वाष्प दाब में यह अवनमन विलेय की सांद्रता पर निर्भर करता है। वाष्प दाब अवनमन तथा विलयन की सांद्रता के मध्य संबंध को, वाष्प दाब अवनमन तथा विलयन की सांद्रता के मध्य संबंध को राउल्ट ने एक नियम के रूप में व्यक्त किया, जिसे राउल्ट का नियम कहते हैं। अब ये नियम क्या कह रहा है भाई साहब, इस नियम के अनुसार किसी दिए हुए ताप पर किसी अवाष्पशील विलेय युक्त विलयन, किसी दिए हुए ताप पर किसी अवाष्पशील विलेय युक्त विलयन का वाष्पदाब उसमें विद्यमान विलायक के मोल अंश या मोल प्रपात के समानुपाती होता है। अब मेरी बात समझना, क्या कह रहा है ये, विलायक का मोल अंश है ना, किसी दिए हुए ताप पर किसी अवाष्पशील विलेय युक्त विलयन का वाष्पदाब, विलयन का वाष्पदाब जो वाष्प द्वारा लगाया गया दाब, किसी विलयन का वाष्पदाब उसमें उपस्थित किसके, विलायक के मोल अंश के समानुपाती होता है। विलेय से क्या मतलब है, क्योंकि विलेय तो अवाष्पशील है, हमें काम किससे, सिर्फ विलायक के मोल अंश से। तो जितना विलायक का मोल अंश होगा उतना ही वाष्पदाब होगा। अगर आप विलायक के मोलों की संख्या या विलायक की क्वांटिटी घटा दोगे तो वाष्पदाब में क्या होगी, कमी होगी। मतलब कुल मिला के ये कह रहे हैं कि अगर इसके अंदर जल है तो विलायक है, सिर्फ जल है, जल के अंदर अपनों ने नमक डाल दिया, जल के अंदर अपनों ने क्या डाल दिया भाई साहब, नमक डालना चालू कर दिया, ठीक है, नमक डालना चालू कर दिया, शक्कर डालना चालू कर दिया, शुक्र डालना चालू कर दिया, तो अब क्या हो गया, ये विलयन हो गया। अब जितना ज़्यादा नमक डालेंगे उतना क्या हो जाएगा, इसके जो वाष्प दाब में कमी होती जाएगी। और वाष्प जो है किसके अकॉर्डिंग कर रही है, वाष्प दाब, वाष्प दाब किसके कारण है, जल के कारण है, विलायक के कारण है। तो क्या कहा यहाँ पर कि किसी दिए हुए ताप पर किसी अवाष्पशील विलेय युक्त विलयन, अवाष्पशील विलेय युक्त विलयन का वाष्प दाब उसमें विद्यमान सिर्फ किसके, विलायक के मोल अंश या मोल प्रभाज के समानुपाती होगा। विलायक अगर बढ़ाते, अगर जल और नमक का विलयन है, जल और नमक का विलयन है और इसके अंदर विलायक बढ़ाते जा रहे हैं, विलायक के पार्टिकल मतलब जल और मिलाते जा रहे हैं, तो बहुत बढ़िया बात है, वाष्प दाब क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा।
और जैसे ही अपना नमक मिलाते जा रहे तो वाष्प दाब में क्या होती जाएगी, कमी होती जाएगी, क्योंकि सतह पर विलेय के पार्टिकल की संख्या बढ़ती जा रही है। मेरी बात समझे आप? बहुत बेहतरीन तरीके से समझा रहा हूँ। अगर साल भर नहीं समझ में आया होगा तो अब समझ में आएगा, और अभी समझ में नहीं आएगा तो कभी समझ में नहीं आएगा। तो विलयन का वाष्पदाब को पी एस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, किसके प्रोपोर्शनली है? विलय, विलयन में विलायक का मोल अंश एक्स वन के प्रोपोर्शनल है। ठीक है, यह समानुपाती स्थिरांक क्या है? पी जीरो। पी जीरो क्या है? विलायक का वाष्पदाब। तो P S equal P zero into X one लिख दिया। अतः यदि अवाष्पशील विलय युक्त विलयन में विद्यमान विलायक को, विलायक के मोल अंश को विलयन के वाष्पदाब के सापेक्ष आलेखित किया जाए तो एक सीधी रेखा में यह वक्र प्राप्त होता है। ये, ये वक्र प्राप्त हो रहा है अपने को एक सीधी रेखा में विलयन में विलायक का मोल अंश ऐसे। तो जैसे जैसे विलायक का मोल अंश बढ़ाते जाएंगे, विलयन में विलायक का मोल अंश बढ़ाते जाएंगे, वैसे वैसे वाष्पदाब क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। बहुत बढ़िया बात है। वाष्पदाब क्या होता है? शुद्ध विलायक का वाष्पदाब जैसे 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 नमक और पानी का विलयन है उसके अंदर पानी बढ़ाते जा रहे हैं तो वाष्पदाब, उस विलयन का वाष्पदाब क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है। बस इतनी सी बात है, बस इतनी सी बात है। अब आपको राउल्ट का नियम समझाता हूँ। क्या कह रहा है भैया राउल्ट का नियम? कि किसी विलयन का वाष्पदाब विलायक के मोल अंश के, उस विलयन में उपस्थित विलायक के मोल अंश के समानुपाती होता है, पी प्रोपोर्शनली एक्स वन। यहां तक क्लियर है। तो इसको ऐसे लिख दिया अपनों ने, P S equal P S equal P zero into X one. Quality बढ़ा देना भैया, है ना, अगर छोटे छोटे अक्षर दिखे तो। अतः यदि अवाष्पशील विलय युक्त विलयन में विद्यमान विलायक के मोल अंश को विलयन के वाष्पदाब के सापेक्ष आरेखित किया जाए तो एक सीधी रेखा प्राप्त होती है। अभी बता दिया मैंने, एक सीधी रेखा प्राप्त होती है। अर्थात जैसे जैसे विलायक का मोल अंश बढ़ता जाता है विलयन का वाष्पदाब क्या होता जाएगा, बढ़ता है। यदि एक विलयन में विलेय के एन वन मोल, विलेय के कितने हैं एन वन और विलायक के कितने एन टू मोल हैं, तब विलयन में विलायक का मोल प्रभाज निकालना है। अब ये मोल प्रभाज आपने पढ़ा होगा, विलयन इसी चैप्टर में पढ़ा आपने कि विलायक का मोल प्रभाज निकालना है तो विलायक के मोलों की संख्या बटे विलयन के मोलों की संख्या। यदि विलेय का मोल प्रभाज निकालना है, यदि विलेय का मोल प्रभाज निकालना है तो क्या लिखेंगे, विलायक, विलेय के मोलों की संख्या बटे विलयन के मोलों की संख्या। तो यहाँ पर विलायक के मोलों की संख्या बटे विलयन के मोलों की संख्या, ये विलायक का मोल प्रभाज एक्स वन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं विलायक के मोल प्रभाज को। इस मान को समीकरण एक में रख दो। समीकरण एक कहाँ पे अपने पी एस बराबर P zero minus X one. मेरी बात सुनना, समीकरण एक क्या है, पी एस बराबर P zero into X one, यही है ना। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, पी एस बटे पी जीरो बराबर एक्स वन। तो पी एस बटे पी जीरो, सॉरी जीरो ऊपर लिख रखा, पी एस बटे पी जीरो बराबर एक्स वन। तो इस एक्स वन की जगह क्या लिखा आप ने, एन टू बटे N one plus N two. समझ में आया? पी एस बटे पी जीरो बराबर एन टू बटे N one plus N two. यहाँ पर दोनों पक्षों को एक से घटा दिया, दोनों पक्षों को अपनों ने एक से घटा दिया, तो जब एक से घटाएंगे, इसको भी एक से घटा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, इसको एक से घटाएंगे तो क्या लिखेंगे, P zero minus P S बटे पी ज़ीरो आ जाएगा। इसको एक, इसको लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, N one plus N two minus N two बटे N one plus N two हो जाएगा। तो ये से ये कैंसिल हो जाएगा, तो एन वन बटे N one plus N two आ जाएगा। और एन वन बटे N one plus N two मतलब विलेय के मोलों की संख्या बटे विलयन के मोलों की संख्या, तो ये क्या हो जाएगा, विलेय का मोल प्रभाज। क्या हो जाएगा, विलेय का मोल प्रभाज, विलेय का मोल प्रभाज, मोल प्रभाज। और ये वाली जो वैल्यू आई P zero minus P S बटे पी जीरो, तो ये वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन, P zero minus P S को कहते हैं वाष्पदाब का अवनमन, और वाष्पदाब के अवनमन को भाग दे दो विलायक के वाष्पदाब से, मतलब पी जीरो से भाग दे दो तो वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन निकल जाएगा। तो P zero minus P S बटे पी जीरो, इसको कहते हैं वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन। तो राउल्ट के नियम के अनुसार ये बात भी कहेंगे कि वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होता है। वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होता है। मेरे साथियों समझ में आया होगा, क्लियर है? स्क्रीनशॉट लीजिएगा, ढंग से सोचिएगा, दो दो बार वीडियो देखिएगा, एक बार में समझ में नहीं आए तो, और नोट्स बनाते जाइएगा, लिखते जाइएगा, आप एक कॉपी बस साथ में रखिए, पढ़ते जाइए। इस व्यंजक तीन में P zero minus P S क्या है, वाष्पदाब अवनमन व्यक्त करता है, और P zero minus P S बटे पी जीरो वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन, और एन वन बटे N one plus L two विलेय का मोल प्रभाज है, विलेय का मोल प्रभाज या मोल अंश है। आगे बढ़े, ये दे रखा है एन वन बटे N one plus L two विलेय के मोल का अंश प्रकट करता है। अतः किसी निश्चित ताप पर अवाष्पशील विलेय युक्त किसी विलयन का आपेक्षिक वाष्पदाब अवनमन है ना, वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन है ना, विलयन का आपेक्षिक वाष्पदाब अवनमन विलयन में विलेय के मोल अंश के बराबर होता है। यह अपनी लैंग्वेज में लिखो, ऐसे भी लिखो कि वाष्प, इस नियम के अनुसार वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन विलेय के मोल अंश या विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होता है। भाई साहब याद हो गया होगा आपको। उपयुक्त राउल्ट नियम से स्पष्ट है कि वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन एक क्या है, अणुसंख्यक गुणधर्म है। मतलब जैसे जैसे मिलाते जाओगे विलेय के पार्टिकल वैसे वैसे चेंज हो जा, होता जाएगा। तो वाष्पदाब ध्यान रखना, वाष्पदाब अवनमन नहीं, वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन एक अणुसंख्यक गुणधर्म है, ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जाता है साथियों। अब आपके सामने बहुत बढ़िया क्वेश्चन रहा लास्ट, नोट कीजिएगा। वाष्पदाब अवनमन की सहायता से विलेय का अणुभार ज्ञात कीजिए। वाष्पदाब अवनमन की सहायता से विलेय का अणुभार ज्ञात कीजिए।
पक्का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब अपनों ने राउल्ट का नियम पढ़ा। राउल्ट का नियम क्या कह रहा है कि वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन विलेय के मोल प्रभाज के बराबर है। ये वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन है, ये विलेय का मोल प्रभाज है। <coughs> वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन विलेय के मोल प्रभाज के बराबर है। बहुत बढ़िया फार्मूला तो अपनों ने ले लिया था। अब मोलों की संख्या, मोलों की संख्या मतलब मोलों की संख्या बराबर क्या होता है, डब्ल्यू बटे एम, विलेय का भार बटे विलेय का अणुभार, एम मतलब मोलों की संख्या बटे भार बराबर बटे अणुभार। तो यदि अपन एन वन, यदि अपन एन वन विलेय के मोलों की संख्या कह रहे हैं तो एन वन तो विलेय का भार बटे विलेय का अणुभार, ये एन वन की जगह हो जाएगा डब्ल्यू वन बटे एम वन, और एन टू विलेय विलायक के मोलों की संख्या, एन वन विलेय के मोलों की संख्या, एन टू विलायक के मोलों की संख्या, तो विलायक का भार बटे विलायक का अणुभार, तो एन टू बराबर डब्ल्यू टू बटे एम टू लिख दें और एन वन बराबर लिख दें डब्ल्यू वन बटे एम वन। यदि डब्ल्यू वन ग्राम विलेय में डब्ल्यू टू ग्राम विलायक को में घोला गए, डब्ल्यू वन ग्राम विलेय को डब्ल्यू टू ग्राम विलायक में घोला जाता है तथा विलेय और विलायक के अणुभार क्रमशः क्या लिए, एम वन और एम टू। यहाँ पर कैपिटल ले लिए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, डब्ल्यू बटे एम, कहीं किसी बुक्स में आपको कैपिटल में लिखा हुआ मिलेगा, कहीं पे स्मॉल में लिखा हुआ मिलेगा, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो एन वन बराबर क्या लिखा, डब्ल्यू वन बटे एम वन, एन टू बराबर क्या लिखा, डब्ल्यू टू बटे एम टू। यहाँ समझ में आ गया। इन मानों को दिए गए समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक क्या है, P zero minus P S बटे पी जीरो तो है। इस एन वन की जगह क्या लिखा आपने, डब्ल्यू वन बटे एम वन, इस एन वन की जगह क्या लिखा, डब्ल्यू वन बटे एम वन, प्लस इस एन टू की जगह क्या लिखा, डब्ल्यू टू बटे एम टू। क्लियर है, नहीं आया समझ में, आ गया होगा। अब तनु विलयन के लिए, तनु विलयन के लिए क्या है, तनु विलयन लिया है, तनु विलयन मतलब उसके अंदर विलेय की मात्रा बहुत कम है। तनु विलयन मतलब पानी ले रखा, पानी के अंदर थोड़ा सा नमक डाल दिया, थोड़ा सा नमक डाल दिया तो उस नमक की मात्रा क्या है, नगण्य है, मतलब तनु विलयन ज़्यादा डाल रहे हैं तो मतलब सांद्र विलयन बन रहा है। तो तनु विलयन के लिए क्या बात करी कि एन वन को एन टू की तुलना में नगण्य मान सकते हैं, तो इन भाई साहब को नगण्य मान लिया, विलेय के मोलों की संख्या को क्या मान लिया, नगण्य। तो उस कंडीशन में ये जो फार्मूला है वो क्या हो जाएगा, इसकी जगह P zero minus P S बटे पी जीरो की बराबर लगभग बराबर हो जाएगा एन वन बटे N two. P zero minus P S बटे पी जीरो मतलब वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन बराबर हो जाएगा एन वन बटे एन टू के। तो एन वन की जगह वापस हम ने क्या लिखा, डब्ल्यू वन बटे एम वन, और एन टू की जगह क्या लिखा, डब्ल्यू टू बटे एम, एम टू। तो इसी को अपनों ने क्या लिख दिया, P zero minus P S बटे पी जीरो बराबर डब्ल्यू वन बटे डब्ल्यू वन बटे एम वन, और ये चीज़ वो नीचे थी ये ऊपर आ जाएगा इंटू एम टू बटे डब्ल्यू टू, या इसको ऐसे भी लिखो तो भी चलेगा, डब्ल्यू वन बटे W two into M two बटे एम वन, जो ये लिख रखा है।
तो इस सूत्र की सहायता से विलेय का अणुभार ज्ञात किया जा सकता है। विलेय का अणुभार कैसे ज्ञात करेंगे? जैसे ये एम वन ज्ञात करना है तो इन सब की वैल्यू अपने को मालूम होगी तो ये ज्ञात कर लेंगे कि भैया विलायक का वाष्पदाब इतना है, विलयन का वाष्पदाब इतना है, डब्ल्यू वन इतना है, एम टू इतना है, डब्ल्यू टू इतना है। तो ये इस फार्मूलों को ईजाद करके अपन विलेय का अणुभार ज्ञात कर लेंगे। इस सूत्र की सहायता से, वाष्पदाब अवनमन की सहायता से विलेय का अणुभार ज्ञात करना, अपने को ये वाला एम वन ज्ञात करना, कैसे ज्ञात करेंगे ये सारी चीज़ें अपने को मालूम होगी तो ये ज्ञात कर लेंगे। इसके एग्जाम्पल भी हैं, बुक्स में दिए हुए होंगे, आप कोशिश करना सॉल्व करना। मेरी बात समझे आप? तो स्क्रीनशॉट दीजिएगा बेटा। उपयुक्त समीकरण से स्पष्ट है कि यदि W1 ग्राम अवाष्पशील विलेय को W2 ग्राम विलायक में घोला जाए, W1 ग्राम अवाष्पशील विलेय पदार्थ के लिए W1 लिया, W2 ग्राम विलायक में W1 ग्राम अवाष्पशील विलेय को W2 ग्राम विलायक में विलेय करते हैं तथा शुद्ध विलायक का वाष्पदाब कितना है P0 और विलयन का वाष्पदाब PS है, तो इसे प्रयोगात्मक रूप से मापकर विलेय का अणुभार M1 ज्ञात किया जा सकता है। क्या कह रहे हैं अपन? यदि आपको ये सारी चीज़ें विलायक का वाष्पदाब, विलयन का वाष्पदाब, W1 क्या है, विलेय का भार, विलायक का अणुभार और ये विलायक का भार, विलेय का भार, विलायक का भार और विलेय का अणुभार, विलेय का अणुभार ज्ञात कर सकते हैं। किस सूत्र की सहायता से? इस सूत्र की सहायता से M1 ज्ञात कर सकते हैं, जबकि विलायक का आणविक द्रव्यमान M2 ज्ञात हो। M1 कब ज्ञात कर पाएंगे? जब आपके पास M2 ज्ञात हो, ये ज्ञात हो, ये ज्ञात हो, ये सारी चीज़ें ज्ञात हो। मेरी बात आपको समझ में आई होगी साथियों। मैं सोच रहा था कि आज इस लेक्चर एंड कर दूं, लेकिन समय सीमा की पाबंदी के कारण आज ये लेक्चर ख़त्म नहीं हो पाएगा। इसका एक पार्ट और बनेगा विलयन का, अगले पार्ट में ये विलयन फिनिश, और इसके बाद हमारे पास सिर्फ बचेगा एक चैप्टर और। कौन सा चैप्टर? इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, विद्युत रसायन। फिर हमारी Question Bank Solution पूरी ख़त्म, फिनिश। ठीक है, मैंने अपना जो है आपसे कमिटमेंट किया था कि मैं पूरी Question Bank सॉल्व करवाऊंगा, तो आपकी पूरी Question Bank सॉल्व करवा रहा हूँ। ठीक है साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ। तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद। ज़्यादा से ज़्यादा साथियों को, दोस्तों के साथ डिस्कस कीजिए, पढ़ाई कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को। चलिए, धन्यवाद।